नमो नारायण मित्रों, पिछले पंद्रह दिन से आप सभी लोगों को ग्रह नक्षत्रों की गणना के अनुसार बारह राशियां साल 2021 कैसा रहेगा, यूट्यूब के चैनल पर मैंने आपका राशिफल डाला। कुछ लोगों का, कुछ मित्रों का सवाल आया, daati maharaj हमारे पास समय नहीं है, जन्मकुंड समय नहीं होने के कारण जन्म कुंडली नहीं बना पा रहे, तो मैंने मूलांक से हिसाब से आपका राशिफल डाला कि आपकी जन्म तारीख है तो जन्म तारीख के मूलांक के हिसाब से 2021 कैसा रहेगा, क्या है आपका व्यक्तित्व, तो वो डाला। अब एक सवाल आया कि daati maharaj ना हमारे पास जन्म तारीख है ना हमारे पास जन्म समय है, हम कैसे देखें? तो मेरे मित्रों, आपके नाम के पहले अक्षर के अनुसार कैसा रहेगा 2021 राशिफल और कैसा रहेगा आपके नाम का पहले अक्षर के हिसाब के आपका व्यक्तित्व, लेके आ रहा हूं आपके सामने। देखना नहीं भूले, Gurumantra With Daati Maharaj मेरा ये यूट्यूब का चैनल है और आपका भी ये यूट्यूब का चैनल है। नमो नारायण, नमो नारायण, जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम। और प्रेम से और हृदय से इन आंखों में देखते हुए ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करें, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। पुनः आपकी समस्याओं का समाधान। और ये अद्भुत उपाय है, अद्भुत टोटका है जो कभी खाली नहीं गया है। बहुत से मित्रों का एक सवाल था कि नौकरी में, परिवार में, स्वास्थ्य में, व्यवसाय में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हम अपनी मेहनत करते हैं, हम अपना परिश्रम करते हैं, सब रात दिन पसीना निकालते हैं, लेकिन परेशानियां हमारा पीछा नहीं छोड़ती। जैसे लगता है जोंक ने जकड़ लिया हो। क्यों भयभीत हो रहे हो भाई? छोटा सा उपाय और मेरा साथ दे दीजिएगा, जैसा मैं बताऊं वैसा आप कर लीजिएगा, बाधाएं आपके सामने नहीं टिकेगी। बहुत अद्भुत उपाय है और ये उपाय, ये उपाय बुधवार को प्रारंभ करना है और लगातार 43 बुधवार करना है। बुधवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म से निर्मित स्नान उपरांत ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे दुर्गा दुर्गा नवराण मंत्र का जाप करते हुए 108 हरी इलायची छोटी वाली हरे धागे में पिरो दीजिए और माला बना दीजिए। तत्पश्चात शुद्ध आसन पे सामने रख दीजिए, जलगंगा जल का छींटा दीजिए, घी का दीपक जलाइए और इसी मंत्र की ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विचे दुर्गा नवराण मंत्र का श्रद्धानुसार माला जाप करिए। एक माला, दो माला, जितनी आपकी श्रद्धा है, या फिर 21 बार जाप करिए और इस माला को मां भगवती के गले में पहना दीजिए।
जब माला पहना दे तो माई को हरी चुनड़ी ओढ़ा देना। अब ये उपाय 43 बुधवार आप करके दे दीजिए क्या, अनावश्यक जितनी भी परेशानियां, जितनी जीवन की बाधाएं, उससे आपको छुटकारा मिल जाएगा। नमूना बात करते हैं आज के पंचांग की। आज पौष कृष्ण पक्ष की अमावस है, विक्रम संवत 2077, पौष मास की 30 परवस्ते, शक संवत 1942, पौष 23, तदनुसार बुधवार 13 जनवरी सन 2021। प्रातःकालीन नक्षत्र उत्तराषाढ़ा नक्षत्र, चंद्रमा धनु राशि में और प्रातःकालीन लगन धनु लगन और लगन में सूर्य चंद्रमा और शुक्र है। मंगल मेष राशि में, बुध बृहस्पति और SHANI मकर राशि में, राहु वृषभ राशि में और केतु वृश्चिक राशि में। यह है ग्रहों का भ्रमण का। 13 जनवरी है भाई आज, और मकर संक्रांति से पहले लोहड़ी है। आज लोहड़ी है भाई, हैं? बहुत सुंदर दिन है, बहुत सुंदर त्यौहार है। सभी लोग मिलजुल कर खुशी से इस त्यौहार को मनाएं। भारतीय सनातन संस्कृति के अद्भुत नज़ारे हैं और उसी में जीवन सहज और सरल होता है। खूब खूब सुंदर दिन है आज। और बात करते हैं आज के राहु काल की। आज का राहु काल दोपहर 12 बजे लेकर 1:30 बजे तक, और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी और मर्जी आपकी। और अब आपको मैं ले चलता हूँ नक्षत्र विज्ञान की दुनिया में। क्या कहते हैं आपके घर नक्षत्र आपके लिए। बात करूंगा आज के राशिफल की, और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों, ग्रह गोचर अनुकूलता का संकेत दे रहे हैं। संतान संबंधी चिंताओं का समाधान मिलेगा, संतान को सफलता मिलेगी, संतान सुख बढ़ेगा और शिक्षा में सफलता मिलेगी, कैरियर में अनुकूलता आएगी। तो विद्यार्थियों के लिए, युवाओं के लिए समय अच्छा है, माता पिताओं के लिए संतान वाले मसला भी ठीक रहेगा। और जिस तरह के घर योगा योग है मेष राशि वालों, बौद्धिक कार्य और कला के क्षेत्र में प्रयास करें तो सफलता आपका दामन चूमेगी। आज किसी विशेष कार्य में सफलता के लिए थोड़े से प्रयास की आवश्यकता है, सफलता आपके साथ में है। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा, रुतबा बढ़ेगा और पैसा भी आएगा। क्या करें, कभी-कभी अपनों का हित भी सोचना चाहिए। न मना रहे, क्या ना करें, आर्थिक क्षेत्र में बदलाव ना करें। मेष राशि वालों आज का उपाय, मेष राशि वालों के लिए या आज दूध और चावल का दान किसी मंदिर में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमूना में बात करते हैं वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों ग्रह गोचर संकेत दे रहा है कि आज थोड़ा सा समय अनुकूलता का संकेत नहीं दे रहा है। बनते हुए कार्य बिगड़ सकते हैं, नौकरी व्यवसाय में परेशानी आ सकती है। आज क्या करे और क्या नहीं करे, मनोदशा ऐसी रहेगी। अपनों का सहयोग नहीं मिल पाएगा, चोट लग सकती, वो दिल की भी हो सकती है और गाड़ी से भी हो सकती है।
धन संबंधी नुकसान भी हो सकता है। सुबह से लेकर शाम तक गोचर इसी तरह का संकेत दे रहे हैं। आप नहीं डरे भाई, उपाय बताऊंगा, लेकिन विद्यार्थियों और युवाओं से कहना चाहूंगा कि आज सावधान से काम करें, नुकसान हो सकता है। क्या करें? कानून के दायरे में रह के काम करें। क्या ना करें? शत्रु को बढ़ावा नहीं दें, क्योंकि गोचर अनुकूल नहीं भाई। छोटा सा उपाय। और आज वृषभ राशि वालों, ये अद्भुत उपाय आपकी जीवन की दशा और दृष्टि बदल देगा। 700 ग्राम धुली रहर की दाल, 700 ग्राम धुली रहर की दाल किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान में दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमो बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि वालों, समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, गोचर लाभ का संकेत दे रहा है, सफलता का संकेत दे रहा है। जिस तरह के ग्रह योगायोग है, कार्यों में सफलता मिलेगी, मित्रों से गलतफहमी दूर होगी, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, नए व्यक्ति के जीवन में आगमन से कारोबारी स्थिति में सुधार होगा और शिक्षा और कैरियर में भी युवा और विद्यार्थियों को पूर्ण सफलता मिलेगी। महत्वपूर्ण कार्य को निपटाने का सुअवसर प्राप्त होगा, परिवार के साथ उत्तम समय व्यतीत होगा, दिन अच्छा बीतेगा। क्या करें? किसी के किए वादे को पूरा करिए। क्या ना करें? कार्य क्षेत्र में लापरवाही ना करें। नमो नारायण। मिथुन राशि वालों, क्या उपाय करें? आज शहद का दान किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को आप देते हैं या फिर किन्नर को देते हैं तो आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं आज के शुभ समय की, गुलिक काल की। आज का गुलिक काल प्रातः साढ़े दस बजे लेकर बारह बजे तक है। तो इस, इस दौरान शुभ कार्य आप करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। नमो नारायण। और बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वालों, समय अनुकूल सितारों का शुभ संकेत, गोचर संकेत दे रहा है कि प्रयास सार्थक होंगे। जो प्रयास आप कर रहे हैं उनका परिणाम बहुत अच्छा मिलेगा। अपने कार्यों को विशेष गति देने से लाभ मार्ग बढ़ेगा, सफलता आपके साथ रहेगी, आर्थिक स्थिति उत्तम रहेगी, अपने उत्तरदायित्व को पूरा करने में आप सफल रहेंगे और जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। विद्यार्थी और युवा हैं तो अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आज का दिन आपके लिए बड़ा शुभ है। खिलाड़ी और कलाकारों को अवश्य लाभ मिलेगा। आज क्या करें? कभी-कभी परिवार की इच्छाओं का भी ध्यान रखा जाता है। नमो नारायण। क्या ना करें? ऋण आदि के लेन देन में लापरवाही ना करें। नमो नारायण। क्या उपाय करें? कर्क राशि वालों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत शुद्ध देसी घी का दीपक जलाइए और घर से बाहर निकलने से पहले आज सुंदरकांड का एक पाठ कर लेते हैं तो सारा दिन सफलता से बीतेगा। नमो नारायण। बात करते हैं सिंह राशि। सिंह राशि वालों, गोचर अनुकूलता का संकेत दे रहा है। काम बनेंगे, परेशानियों का छुटकारा मिलेगा, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे और आज धन की प्राप्ति भी होगी, शिक्षा में सफलता मिलेगी, बस परिवार को साथ लेके चलना और संतान संबंधी मसलों पर थोड़ा सा ध्यान देना है, और आपने थोड़ा सा ध्यान दे दिया तो सारा ठीक रहेगा। वैसे आज सामाजिक मेलजोल बढ़ेगा जो आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा, कार्य में सफलता मिलेगी, धन भी मिलेगा, बस नए लोगों से मिलन भी होगा और वो आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। लेकिन बहुत ज़रूरी, उतावलापन न करें और एकाग्र भरोसा भी लोगों पर नहीं करें। नमन नारायण। क्या करें? दाम्पत्य जीवन को थोड़ा सा अनुकूल बनाएं। क्या ना करें? जोखिम के कार्य में आज हाथ न डालें। नमन नारायण। और क्या उपाय हैं सिंह राशि वाले? सिंह राशि वालों, आज हल्दी से रंगे हुए पीले चावल कटोरी में ले लीजिए और गणपति के श्री चरणों में ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते 21 बार गणपति के श्री चरणों में पीले चावल अर्पित करिए। ओम गंग गणपते नमः इस मंत्र का जाप करते हैं। नमो नारायण। बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि वालों, सितारे ये करें कि सावधानी अपेक्षित है भाई, गोचर अनुकूल नहीं है, अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। वाहन प्रयोग में सावधानी पड़ते चोट लग सकती है, खर्चा बढ़ सकता है, व्यवसाय में नुकसान हो सकता है, शिक्षा और नौकरी में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। तो आज व्यापारी भाइयों को, नौकरी में उनको, विद्यार्थियों को, युवाओं को शाम सात बजे तक सावधानी बरतनी है। डरे नहीं, संकेत है ये तो। क्या करें? अपने मित्रों के साथ मधुर संबंध बनाइए, वो आपको समस्याओं से बाहर निकाले। क्या ना करें? स्वार्थ और अहंकार वश कोई कार्य न करें। नमन है कन्या राशि वालों, क्या है आप आज आपके लिए उपाय? आज कन्या राशि वाले माँ भगवती के श्री चरणों में नौ लौंग ओम ऐंग ह्रीम क्लीम चामुंडाय विचे नौ बार जाप करते हुए नौ लौंग माई के श्री चरणों में अर्पित करें और एक लौंग मुंह में डालकर चबाते हुए घर से बाहर निकलेंगे तो अच्छा रहेगा। और बात करते हैं आज की यात्रा की। पूर्व दिशा की यात्रा कारोबार के दृष्टिकोण से शुभ और मंगलमय रहेगी। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व धनिया चबाते हुए यात्रा पे जाएंगे तो यात्रा में कष्ट कम आएगा। नमनानु बात करते हैं तुला राशि। तुला राशि वालों, सितारों की चादर अनुकूल है, सफलता से भरी हुई है, परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, प्रयास प्रयास सार्थक होंगे और रुके हुए काम भी बनेंगे। आज व्यवसाय में अनुकूल परिस्थितियां रहेगी, धन लाभ होगा, शुभ और मांगलिक कार्य सिद्ध होंगे, स्वास्थ्य उत्तम रहेगा, सामाजिक और राजनीतिक स्थिति में आपका रुतबा बढ़ेगा, पारिवारिक सुख और सहयोग बढ़ेगा। आप हैं विद्यार्थी और युवा तो मनोनुकूल कार्य बनेंगे और मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी। क्या करें? अपनी जिम्मेदारियों के प्रति सजग रहें। क्या ना करें तो अपनों के साथ कोई धोखा ना करें। तुला, तुला राशि वालों, आपका उपाय आज एक पेठा लीजिए, अपने ऊपर से सात बार उतारिए और उसके टुकड़े करके गाय को अपने हाथ से खिला देना आपके लिए बड़ा शुभ रहेगा। नमूना बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि वालों, समय अनुकूलता का संकेत दे रहा है, काम बनेंगे, अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेंगे, परिवार संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी, धन संबंधी आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे और घूमने फिरने और मनोरंजन में रुचि बढ़ेगी और दिन अच्छा बीतेगा। बस दो दो या तीन बातें जिनमें ध्यान, एक, परिवार की प्रति जो जिम्मेदारी है उसमें लापरवाही नहीं बरतें। दूसरा, नया कोई कारोबार आप शुरू करना चाह रहे हैं तो बुजुर्गों की सलाह जरूर लें। क्या करें, कानून के दायरे में रहकर कार्य करें। क्या ना करें, व्यर्थ की अनर्गल बयानबाजी ना करें, नमनन। और क्या उपाय करें वृश्चिक राशि वालों? वृश्चिक राशि वालों आज हनुमान जी को चोला चढ़ाइए, चमेली का तेल और सिंदूर से हनुमान जी का अभिषेक करेगा, कष्ट कम आएगा। और बात करते हैं धनुराशि की। धनुराशि वालों समय अनुकूल, समय शुभ। आप बेरोजगार तो आप रोजगार मिलो और आप नौकरी में तो उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे, व्यवसाय में अनुकूलता आएगी, धन लाभ होगा, मित्रों और अपनों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा और दाम्पत्य सुख बढ़ेगा। घूमने फिरने मनोरंजन के अवसर प्राप्त होंगे और भ्रामक धारणाओं का खंडन होगा और आर्थिक संपन्नता बढ़ेगी। तो गोचर बड़ा शुभ है, कहीं भयभीत होने की जरूरत नहीं है। आप विद्यार्थी हैं तो युवा हैं तो शिक्षा के क्षेत्र में एक नया आयाम स्थापित करने का अवसर मिलेगा। परीक्षा परीक्षा परिणाम बड़े अच्छे रहेंगे और युवा लोग उच्च शिक्षा के लिए प्रयास कर रहे हैं, सफलता मिलेगी। कैरियर संबंधी मसले भी हल होंगे, दिन अच्छा बीतेगा। क्या करें, मित्रों और स्वजनों का सहयोग लें। क्या ना करें तो कर्ज के मामले में कानूनी दांव पेच की प्रति लापरवाही ना बरते। नमूना क्या उपाय करें धनराशि वालों? धनराशि वालों आज श्रद्धानुसार चने की दाल या एक मुट्ठी चने की दाल रोटी पर रखकर गाय को खिला दीजिएगा, कष्ट कम आएगा। नमूना बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि वालों गोचर ये करा कि समय आज आपके पक्ष में करवट नहीं ले रहा है। बहुत जरूरी है किसी गरीब को नहीं सताना। यदि आपका स्वास्थ्य ठीक नहीं या शुगर है और हाई बीपी है तो तुरंत चिकित्सा का सहारा लीजिएगा। क्रोध पर काबू करिए, षड्यंत्रों से दूर रहिए। यदि आप स्वयं वाहन चलाते हैं तो आज वाहन चलाने में सावधानी बरतें। मित्रों से मनमुटाव नहीं हो, धन का अपव्यय नहीं हो, इस बात पर ध्यान दें, क्योंकि आज कार्य में बाधा है, व्यर्थ से किसी से कहा सुनी भी है और परिश्रम पूर्वक किए गए कार्यों का परिणाम उचित नजर नहीं आ रहा, इसलिए भयभीत नहीं होना है। विद्यार्थी हैं, युवा हैं, बहुत जरूरी है शाम पाँच बजे तक विशेष सावधानी बरतना, हेल्थ को लेकर और पढ़ाई को लेकर। नमूना रहे। क्या करें, अपने साथियों की बात को थोड़ा सा महत्व दीजिए। क्या ना करें, आत्मविश्वास को कमी नहीं होने दीजिए। क्या उपाय करें, रोटी पर सरसों का तेल लगा दीजिए, थोड़ी सी पीसी हुई हल्दी रख दीजिए, अपने ऊपर से सात बार उसारी और गाय को खिला दीजिए। नमूना बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि वालों समय उत्तम सितारों का शुभ संकेत। किसी पिता तुल्य व्यक्ति की कृपा से, उसके आशीर्वाद से, उसके सहयोग से बहुत बड़ी परेशानी से आज आपको छुटकारा मिलेगा। सामाजिक मान और प्रतिष्ठा बढ़ेगी, अपनों का सहयोग मिलेगा, धन की कमी दूर होगी, शुभ कार्य की ओर मन प्रेरित होगा, दिन बड़ा सुकून से बीतेगा। आप विद्यार्थी हैं तो आज माता पिता का पूर्ण आशीर्वाद मिलेगा और आपके प्रयासों के अनुकूल आपको सफलता मिलेगी। आप युवा हैं तो आपके लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। खिलाड़ी और कलाकार के लिए भी आज सफलता का दिन नजर आ रहा है।
नमो नारायण। क्या उपाय करें, उससे पहले क्या करें और क्या नहीं। कुंभ राशि वालों, आज अपने रिश्तों को संभालने की कोशिश करिएगा। क्या ना करें, मन में अस्थिरता नहीं रखिए। क्या उपाय करें कुंभ राशि वालों, तो गणपति के श्री चरणों में हरी दुर्वा अर्पित करिए, आज सारे कष्ट मिटेंगे। नमो नारायण। बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, ग्रह के सितारों का शुभ संकेत, गोचर ये संकेत दे रहा है कि आज पैसा आएगा और गोचर ये भी संकेत दे रहा है कि परिवार का साथ मिलेगा। सितारे ये भी संकेत दे रहे हैं कि अपनों के सहयोग से बहुत सी परेशानियों से आपको छुटकारा मिलेगा। व्यवसाय में अनुकूलता रहेगी, नौकरी में सफलता मिलेगी, धन मान सम्मान और अधिकारों में वृद्धि होगी, अधिकारी वर्ग का विशेष सहयोग होगा और पारिवारिक जीवन सुखद और अनुकूल रहेगा। हैं आप विद्यार्थी, तो आज नए स्कूल, नए कॉलेज, यूनिवर्सिटी वगैरह में जो आप एडमिशन को लेकर परेशान है उससे छुटकारा मिलेगा। तो युवा और विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन ठीक है। क्या करें, कारोबार के क्षेत्र में कोई फेरबदल करना चाहते तो आज समय ठीक है। क्या ना करें, अनजान लोगों से कारोबारी मित्रता नहीं करें। क्या उपाय करें मीन राशि वाले? मीन राशि वाले आज नित्य कर्म स्नान उपरांत अपने इष्ट देवता को केसर का तिलक करिए और अपने भाल पे भी केसर का तिल लगाकर बाहर जाइएगा, कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन कि मैंने अपने विचार रखे, दावा नहीं करता, कोई विवाद नहीं, कोई तर्क नहीं। हो सकता है मैं गलत हूं, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है और आपका रहेगा। आज बुधवार तेरह जनवरी है। यदि नामकरण संस्कार करना चाहते हैं अपनी संतान का तो शुभ समय है और समय है सुबह दस बजकर इकतीस मिनट से लेकर शाम पाँच बजे तक, अच्छा समय। आप जमीन खरीदना चाहते हैं, मकान खरीदना चाहते हैं तो आज सवा आठ बजे आपके लिए शुभ समय है। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। SHANI भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूँ कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो नारायण।